नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold USD की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने एक Gold USD का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है। क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold USD का चार्ट। दोस्तों, कल का ट्रेडिंग सेशन जिस तरीके का रहा उसमें हमने बाद में, मतलब शुरू में तो एक करेक्शन रही थी, बाद में हमने देखा कि मार्केट ने थोड़ी सी स्ट्रेंथ दिखाई और प्राइसेस जो थे वो ऊपर ही ट्रेड करने लग गए, पर उसमें भी धीरे धीरे हमने देखा कि एक करेक्शन बनती चली गई और प्राइसेस वहाँ से अपने ऊपर के लेवल से थोड़ा सा नीचे करेक्ट होके आ गए। आज हमने देखा कि मार्केट में एक करेक्शन जो थी वो इनिशियली तो कंटिन्यू रही, पर प्राइसेस ने एक स्ट्रेंथ गेन करी और फिर से वापस मार्केट थोड़ी सी एक करेक्शन को दिखा रहा है। पर ये जितनी भी करेक्शन स्ट्रेंथ की हम बात कर रहे हैं, ये सारी की सारी करेक्शन और, और स्ट्रेंथ ये उसी रेंज के बीच में है जिस रेंज को गोल्ड पिछले एक हफ्ते से कंटिन्यू कर रहा है। प्राइसेस में कोई मेजर मूवमेंट नहीं है, बहुत ही स्लो ट्रेडिंग है, डल ट्रेडिंग है, मार्केट में वॉल्यूम कम है, बहुत ही नैरो रेंज में मार्केट का ट्रेड चल रहा है। तो ऐसे में हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं उस चीज़ के लिए अभी और थोड़ा सा आगे चलते हैं। एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर हमने देखा प्राइसेस ऊपर, नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे और फिर एक स्ट्रेंथ के बाद करेक्शन होने के बाद फिर से इसी रेंज को मार्केट होल्ड कर रहा है। अगर ये पूरी की पूरी रेंज हम देखें जो अभी हमारी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रही है, तो ऊपर में 1790, नीचे में 1770, ये एक 20 डॉलर की रेंज है जिसमें भी मार्केट एक बहुत ही छोटी रेंज को होल्ड करके आगे मूव कर रहा है। मार्केट की डेली मूवमेंट जो है वो 10 डॉलर के आसपास की रह रही है और उसमें भी बहुत स्लो ट्रेडिंग है, वॉलेटिलिटी बिल्कुल नहीं है। वॉलेटिलिटी वैसे जो होती वो तो बहुत ज़्यादा होती, मार्केट में एक नॉर्मल जो एवरेज ट्रेडिंग रहती है वो भी कहीं ना कहीं गायब है। और आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक आउटलुक जो है वो काफ़ी अच्छे से क्लियर हो रहा है। प्राइसेस नीचे आए, उसके बाद मार्केट की जो रेंज है वो लगातार छोटी होती चली गई और प्राइसेस जो हैं वो ऊपर नहीं जा रहे, नीचे नहीं जा रहे, एक रेंज को होल्ड किया हुआ है जिसमें ये अपर बैंड हो गया, ये लोअर बैंड हो गया। इसी 20 डॉलर के बीच में मार्केट ने अपनी ट्रेडिंग रेंज को बनाया हुआ है और प्राइसेस जो हैं वो आगे की तरफ मूव कर रहे हैं। ना डाउन साइड का ट्रेंड है ना अप साइड का ट्रेंड है।
पर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो ओवरऑल जो ट्रेंड है, पीछे से जो ट्रेंड चलता हुआ आ रहा है वो डाउन साइड का है और डाउन साइड में भी मार्केट ने अपने आप को बिल्कुल लोएस्ट लेवल पे होल्ड करने की जो कोशिश की हुई है, ये सारे के सारे इंडिकेशन अभी तक मार्केट में एक सेलिंग को इंडिकेट कर रहे हैं कि प्राइसेस जो हैं वो और ज़्यादा नीचे की तरफ जा सकते हैं। पर बात यह है कि अगर तेज़ी आती है तो हमें किन लेवल्स का ध्यान रखना है, उसके लिए अभी हम थोड़ा सा बात करेंगे। एक बार चार घंटे के टाइम फ्रेम पे और चलते हैं। वहाँ अगर हम देखें तो प्राइसेस में एक स्ट्रेंथ बनी हुई थी और उस स्ट्रेंथ को मार्केट ने जब लूज़ करना शुरू किया तो यहाँ हम देख रहे हैं एक बहुत स्ट्रॉन्ग नैरो रेंज में मार्केट ट्रेड कर रहा है। ये एक कर्व क्रिएट हुआ था करेक्शन, और उसके बाद मार्केट में ये एक रेंज है। एक्चुअली ये एक बॉक्स हम समझ सकते हैं। जब तक इस बॉक्स के बीच में मार्केट की ट्रेडिंग चलती रहेगी तब तक कोई मेजर मूवमेंट आना पॉसिबल नहीं लग रहा। और एक चीज़ और जो आ, लग रहा है कि हो जाएगा वो ये कि मार्केट में जो लास्ट दो ट्रेडिंग डे बचे हैं इस महीने के, मोस्ट प्रोबेबली इसमें एक मेजर मूवमेंट आने के चांसेस बने हुए हैं। तो कहीं ना कहीं एक प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी हमारे सामने आ सकती है। वो आएगी कब, उसके लिए हम थोड़ा सा वेट कर रहे हैं। और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में सेलिंग, रिकवरी, फिर करेक्शन और ये सपोर्ट, प्राइसेस ऊपर, कंसोलिडेशन, नीचे के लिए ब्रेकडाउन, और प्राइसेस यहाँ पर इस रेंज में होल्ड होते हुए नजर आ रहे हैं। करंट प्राइस 1776.98। इस इतनी छोटी सी रेंज में गोल्ड की ये ट्रेडिंग चल रही है। इससे पहले भी अगर हम बात करें तो मेरे ख्याल से ये एक वो छोटी रेंज थी जिसमें गोल्ड ने अपने आप को होल्ड करके रखा था। पर इस रेंज के ब्रेक होने के चांसेस अब ज़्यादा बनते जा रहे हैं क्योंकि मंथली एक्स एक्सपायरी नहीं, मंथली क्लोजिंग होने वाली है कॉन्ट्रैक्ट की। तो यहाँ से अगर मार्केट एक डिप लेता है तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जिसे इग्नोर करना एक बहुत बड़ी गलती होगी। कोई भी क्लोजिंग इस ट्रेंड लाइन के नीचे अगर हो जाती है, ये ट्रेंड लाइन आप अपने आप चार्ट्स पे ड्रॉ करके रख सकते हैं, तो कोई भी क्लोजिंग इस ट्रेंड लाइन के नीचे अगर होती है तो एक मेजर क्रैश भी गोल्ड में आ सकता है आने वाले दिनों में। तो यही देखना होगा कि मार्केट में एक करेक्शन के बाद रिकवरी आती है या फिर इस ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट आता है। तो वो एक सबसे इंपॉर्टेंट साइन है जिसका मार्केट वेट कर रहा है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अब डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल एक ही है कि बाइंग नहीं आ रही, स्ट्रेंथ नहीं बन पा रही, वो स्ट्रेंथ बनेगी कब? कौन सा वो मैजिकल लेवल होगा जिसके ऊपर हम बाइंग करने का सोच सकते हैं? वो एक ही लेवल है। अगर मार्केट, देखिए सिर्फ टच करना काफ़ी नहीं होगा, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, वन सेवन नाइन वन, इसके ऊपर अगर मार्केट थोड़ी देर के लिए अगर सस्टेन कर जाता है तो गोल्ड के प्राइसेस में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है, प्राइसेस ऊपर की तरफ जा सकते हैं। ऊपर में जो जो लेवल्स हैं और जिस तरीके से हमें ध्यान रखना है, एक लेवल है वन सेवन टू वन, सॉरी 1821, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर अगर गोल्ड की क्लोजिंग हो जाती है तो इसमें और थोड़ा पोजिशनल वे में एक और स्ट्रेंथ बन सकती है। या तो 1821 के ऊपर क्लोजिंग कर दे या फिर 1826 को इंट्राडे में ही मार्केट ब्रेक कर दे। इन दोनों में से कोई भी चीज़ आपको अगर समझ नहीं आया, आप एक बार दोबारा सुन लेना। इन दोनों में से कोई भी चीज़ होती है तो गोल्ड में एक स्ट्रेंथ आ सकती है और प्राइसेस जो हैं वो ऊपर जाने के लिए वापस से कोशिश कर सकते हैं। पर जब तक 1791 ब्रेक नहीं होता, ये इंट्राडे के लिए है सिर्फ, आप इसे पोजिशनल भी मत समझना। जब तक 1791 ब्रेक होके मार्केट इसके ऊपर थोड़ी देर के लिए सस्टेन नहीं करता तब तक कोई भी स्ट्रेंथ बन पाएगी ऐसी उम्मीद करना थोड़ा सा ज़्यादा गलत है। नीचे में जो सपोर्ट लेवल है, एक 1770 का एक छोटा सा सपोर्ट लेवल ज़रूर है, उसके नीचे मार्केट अगर सस्टेन करता है तो आज ही आज में क्रैश की भी उम्मीद हो सकती है। क्रैश कितना बड़ा होगा वो कहना भी थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि मार्केट, मार्केट ऑलरेडी इस तरीके के सेंटीमेंट्स दिखा रहा है कि मार्केट में बियरिशनेस कंटिन्यू रहेगी। ऐसे में कई बार मार्केट बिल्कुल उसका उल्टा भी कर देता है। क्रैश ज़रूर लग रहा है, पर अगर वो होल्ड नहीं हो रहा होगा और प्राइसेस एकदम से ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे तो ज़रूर वो एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है गोल्ड के लिए, जिसके चांसेस बने हुए हैं। तो ये था मेरा गोल्ड यूएसडी पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।